बात करते हैं देश की आर्थिक राजधानी मुंबई के दहीसर इलाके की। आपको बता दें कि जहां पर 35 वर्षीय शख्स की हत्या से सनसनी फैल गई है। वारदात देर रात करीब 12 बजे के आसपास की है, जब अशोक मौर्य नाम का शख्स भाईंदर से अपनी पान की दुकान बंद करके दहीसर अपने घर लौट रहा था। बताया जा रहा है कि अशोक दहीसर वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे के पास जैसे ही पहुंचा, उसी दौरान अशोक के आसपास तीन अज्ञात लोग पहुंचे और मोबाइल और पैसे छीनने की कोशिश करने लगे। लेकिन जब अशोक ने मोबाइल और पैसे देने से इनकार किया तो पत्थर से कुचलकर उसकी निर्मम हत्या कर दी गई। वारदात के वक्त अशोक अपनी पत्नी से फोन पर बात कर रहा था। उसी दौरान बदमाशों ने फोन छीनने की कोशिश की। वहीं मृतक अशोक ने फोन छीनने की जानकारी अपनी पत्नी को भी बताई और वहां से जाने लगा, लेकिन तीनों बदमाशों ने अशोक का पीछा किया और जैसे ही भागते हुए मृतक जमीन में गिरा, आरोपियों ने उसका मोबाइल छीन लिया और फिर पत्थर से कुचलकर उसकी बड़ी ही निर्ममता से हत्या कर दी। वारदात की जानकारी मिलने के बाद दहीसर पुलिस मौके पर पहुंची और मृतक अशोक को शताब्दी अस्पताल ले जाया गया, जहां पर उसे मृत घोषित कर दिया गया। दहीसर पुलिस ने मामले में अशोक की वाइफ के स्टेटमेंट के आधार पर हत्या का मामला दर्ज कर लिया है।
नाम था उनका अशोक मौर्य। वो पान के दुकान पे जो काम करते थे। दुकान से लौटे थे घर के लिए। रात करीब साढ़े दस ग्यारह साढ़े दस समथिंग ऐसे ही था। तो घर जा रहे थे, फ़ोन पे बात कर रहे थे। फ़ोन पे बात करते करते अचानक दो तीन संदिग्ध आदमी उनसे मोबाइल मांगने लगे। तो मोबाइल उन्होंने नहीं दिया अपना। तो हाथापाई हुआ, झगड़ा हुआ। उन ये स्टेटमेंट उनकी वाइफ ने बताया उनको, मतलब पुलिस को कि भाई ऐसा सब फ़ोन पे बात कर रहे थे। तो उसकी वजह से फिर वो लोगों ने हाथापाई हुआ, गिरे, जो भी वो फिर चोट लगी, मतलब फिर मर हत्या की वजह अब ऐसे कैसे वो मोबाइल ही था, मोबाइल मांग रहे थे। अब वो लोग बोले मोबाइल मांग रहे थे, उनकी वाइफ ने बताया कि मोबाइल मांग रहे थे। उन्होंने बोला मोबाइल क्यों दूँ तुमको, तो बोले फ़ोन पे बात करना है। तो बोले नहीं फ़ोन पे बात नहीं देंगे। तो उन्होंने फिर झगड़ा हुआ, हाथापाई।